विस्तार, मैं एक बडर फिर आपके भीच, डेक्र चितेर्ण कुमार फार्मासिश्ट जैसा कि हमने लाफ्टड वीडिएयो में डिसकश किया है, डिमोग्राफि एंड फैमली प्लानिंग। और डिमोग्राफि फैमली प्लानिंग के जो फिनामिनूमुश है, तो उसमें जो है आज हम विस्तार में बात करेंगे जो नंबर वन है fertility के बारे तो fertility के बारे मैं discuss करेंगे तो सबसे पहले जानेंगे fertility क्या है fertility is the actual bearing of children बच्चों को जनम देना is called fertility some demographers prefer to word netlety in other words we can say netlety भी कह सकते है and place of fertility fertility की जगा कुछ लोग इसको netlety भी कहते है and faculty is the capacity of capacity to have children faculty क्या कहते है जो बच्चों की capacity कितने बच्चे किसके हैं उसको जो है faculty कहते है तो factor regulatory fertility और इसमें क्या factor है उसके बारे मैं बात करेंगे the following are the important factor which regulate fertility and knowledge of these factors is important for family planning सबसे पहले है age at marriage fertility पे सबसे बड़ा निर्भर करता है कि early marriage is long stabilized custom in India भारत की एक बहुत पुरानी परंपरा और प्रथा है बाल गुभा और उससे क्या होता है इसमें ये disadvantage है कि population growth हो जाती है क्योंकि जल्दी साधी होती है तो ज्यादा बच्चे पैदे होते है और जल्दी बच्चा पैदा करते है इससे क्या होता है बच्चे की mother और बच्चे दोनों की सेहत पे बहुत बुरा दुस्प्रभाव पड़ता है and adverse effect on the woman इसमें जैसा कि हमने लिखा भी है साथी साथ second number बात करें कि duration of married life इसमें लिखा है maximum second number है maximum child birth occurs in the first 15 years जैसा कि हमने demographic family planning में भी discuss किया था अगर जल्दी साधी होती है तो क्या होता है कि 15 साल के अंदर जादे जादा बच्चे साधी होने के बाद पैदा किये जा सकते हैं अगर एक mature age पे होगा तो कम बच्चे होगे और जल्दी हो जाएगी तो जादा बच्चे होते हैं so effort for family planning must be concentrated only during the early year of married life और उसमें क्या होता है कि वो जल्दी हो जाती है तो married life मतलब जो है अपनी family पे अपने मतलब wife के प्रती जादा attract रहते हैं space between birth reduce the fertility सबसे important factor है बच्चों में अंतर बहुत जरूरी है उससे क्या होता है mother और बच्चे दोनों की सहत fit रहती है तो इसके लिए educate करना होता है लोगों को ग्रामेडी लाकों के लिए उसके लिए बहुत से जो है education के center है sub center है जो सिच्छित महिलाए है वो कम बच्चे पैदा करती है और जो अनपड़ है वो जादा बच्चा पैदा करती है तो इसलिए उनको education education का विकास बहुत जरूरी है इगनोमिक स्टेटेट है fertility decrease within increase the per capita income और fertility क्या करती है जैसे गरीब होते हैं ज़्यादा बच्चे पैदा करते हैं और उससे क्या होता per capita income कम हो जाती है खर्चे उनके ज़्यादा बढ़ जाते हैं जबकि educated लोग ऐसा नहीं करते हैं तेक है उससे क्या होता है कि जो गरीब होते हैं contraceptive जो होती है tablet होती है उसको कम purchase कर पाते है कम इस्तमाल कर पाते है जैसे condom है tablets है महिंगी आती है वो नहीं खरीद पाते हैं तो economic status की वज़ा से जो है गरीबों में बच्चे ज़्यादा पैदा होते हैं and caste and religions जैसा कि Muslim में believe है कि almighty of Allah ये कहते हैं अल्ला की देन है और बच्चे पैदा करते चले जाते हैं तो लिखा इसमें so Muslim higher fertility than Hindu और Hindu क्या करते हैं कम बच्चा पैदा करते हैं तो इसलिए जो है Muslim ज़्यादा बच्चा पैदा करते हैं तो caste और religion पर बहुत ज़्यादा निर्भर करता है and nutrition it has an indirect effect will feed society so lower fertility rate और यह क्या होता है कि best nutrition होता है और जो मतलब उससे क्या होता है कि बच्चे की सेहत फिट रहती है मदर की भी रहती है और इससे बच्चे कम पैदा करती है तो जो है वो सेंटर पर जो है उनको educate भी किया जाता है साथी साथ family planning आठ factor है इसमें family planning करते है can be lower fertility और उससे क्या होता है कम बच्चे पैदे होती है जैसे contraceptive इस्तमाल करते है condom है, car party है बहुत से इस तरह के साथी साथ हम nine factor की बात करेंगे other factors इसमें बहुत होता है जैसे culture and social factors जैसे उसमें क्या होता है women of society उसकी महिला की क्या position है इसे गरीबों में क्या होता है सिर्फ बच्चे पैदे करने का वो होता है and value of children है and customs and belief और जैसे मुस्लिम है भगवान पर भरोसा करते है अल्ला की देन है और बच्चे पैदा करते चले जाते है तो आज हमने जो बात किया है जो है actual bearing of children उसके बारे में तो next वीडियो हम जो है mortality के बारे में बात करेंगे तो इसी के साथ हम विराम देंगे नमस्कार